नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। और फ्रेंड्स आज हम लोग एक बहुत ही बढ़िया house के बारे में डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, जो कि आप लोग देख सकते हैं इसका एलिवेशन हमने बहुत ही बढ़िया ढंग से बनाया है। अगर आप लोग स्मॉल फैमिली से बिलोंग करते हैं फ्रेंड्स तो आप लोग इस प्लान के अकॉर्डिंग जा सकते हैं। और फ्रेंड्स इसका जो हमने विड्थ रखा है बिल्टअप एरिया में तो 22 फीट रखा है और लेंथ रखा है 30 फीट, जिसमें कि आप देख सकते हैं इस घर में हमने साइड से स्टेयर का डिज़ाइन किया है। तो इसमें जो बिल्टअप एरिया हो जाएगा स्टेयर को मिलाकर वो लगभग आपका 26 फीट हो जाएगा विड्थ में और लेंथ में हो जाएगा फ्रेंड्स 30 फीट। तो 26 बाई 30 में यह प्लान बना हुआ है और 2 BH का प्लान आपका ग्राउंड फ्लोर में होगा और 1 BH का प्लान आपका फर्स्ट फ्लोर में होगा। फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया प्लान है, लो बजट का भी प्लान है। इसको आप विलेज में भी बना सकते हैं और सिटी एरिया में भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो में बने रहेंगे, इसका हम आपको टोटल घर के अंदर भी कराएंगे फ्रेंड्स कि जो इसमें हमने डिज़ाइन किया है इसमें आपको क्या क्या मिलेगा। फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं हमने फ्रंट में स्टेयर का डिज़ाइन किया है। स्टेयर के ज़रिए आप लोग सिटिंग एरिया में भी जा सकते हैं और यहाँ पे हमने 3 स्टेप बनाया है फ्रेंड्स। और सिटिंग एरिया में भी आपको यहाँ पे बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिलेगा, वेंटिलेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा फ्रेंड्स। अगर आप लोग मेन गेट लगाना चाहते हैं फ्रेंड्स तो इसमें आप लोग कोलैप्सिबल गेट भी यूज कर सकते हैं। अगर आप लोग इस टाइप का घर बनाते हैं तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमने बिल्टअप एरिया रखा है फ्रेंड्स 26 बाई 30 में, तो उसके अकॉर्डिंग आपका सिटिंग एरिया में भी काफ़ी बढ़िया स्पेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमने एक मेन गेट दिया है। मेन गेट के जरिए जैसे ही घर के अंदर आते हैं आप पहुँच जाएंगे हॉल में। तो हॉल में भी आपको यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ पे हमने 2 बेडरूम का डिज़ाइन किया है, तो आप यहाँ पे भी देखेंगे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर भी बेडरूम के अंदर भी आपको फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिलेगा। और इसमें भी हमने वेंटिलेशन के लिए एक विंडो का यूज किया है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक विंडो हमने लेफ्ट साइड में और एक हमने फ्रंट में दिया है। तो इसमें आपको फ्रेंड्स वेंटिलेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे। और फ्रेंड्स हम लोग चलेंगे सेकेंड बेडरूम में, तो आप यहाँ पे भी देखेंगे सेकेंड बेडरूम में भी आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिलेगा। और जो हमने बेडरूम का साइज बनाया है फ्रेंड्स तो इसमें 10 गुने 11 का हमने डिज़ाइन किया है। 10 फीट आपका विड्थ में हो जाएगा, लेंथ में हमने 11 फीट दिया है। और जो आपका बेडरूम नंबर 2 होगा फ्रेंड्स तो वहाँ पे हमने एक विंडो का यूज किया है।
और हम लोग चलेंगे इस घर का किचन में। तो आप किचन में भी देखेंगे फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर भी बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिलेगा। और इसमें जो हमने काउंटर का डिज़ाइन किया है, एल शेप में हमने काउंटर बनाया है फ्रेंड्स। आपको यह घर कैसा लगा आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप लोग इस टाइप का घर बनाना चाहते हैं तो इसमें जो आपका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आएगा फ्रेंड्स वो लगभग 10 से 15 लाख तक आएंगे। ओनली स्ट्रक्चर प्लान में फ्रेंड्स इसमें आपका कोई भी फिनिशिंग वर्क नहीं होगा। और ये इस घर का हो जाएगा कॉमन टॉयलेट प्लस बाथरूम, जो कि इसमें भी आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिलेगा। आपको यह घर कैसा लगा आप कमेंट करके भी बता सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आप लोग को इस टाइप का घर देखना है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। फ्रेंड्स हम लोग चलेंगे फर्स्ट फ्लोर में भी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने बाहर में स्टेयर का डिज़ाइन किया है, तो उसके ज़रिए हम आपको फर्स्ट फ्लोर में भी लेकर चलेंगे और बताएंगे कि जो फर्स्ट फ्लोर में हमने डिज़ाइन किया है उसमें आपको क्या क्या मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो स्टेयर का हमने विड्थ रखा है फ्रेंड्स तो 3 फीट रखा है। रेलिंग में हमने यहाँ पे स्टेनलेस स्टील का यूज किया है। ये आपका हो जाएगा फ्रेंड्स स्टेयर। और यहाँ पे हो जाएगा friends main gate. Main gate से घर के अंदर आप इंटर करते हैं तो आप इसको हॉल में कन्वर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने 1 BH का प्लान बनाया है। ये आपका हो जाएगा फ्रेंड्स हॉल एरिया, या इसको आप सिटिंग एरिया में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे भी हमने एक किचन और एक कॉमन टॉयलेट प्लस बाथरूम बनाया है। ये आपका हो जाएगा बालकोनी एरिया फर्स्ट फ्लोर का। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, इसमें भी आपको बहुत ही बढ़िया स्पेस देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। तो आज का यही प्लान था 26 बाई 30 का। मैं आशा करता हूँ कि यह प्लान आप लोग को बढ़िया लगा होगा फ्रेंड्स। वीडियो में बने रहने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।